जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के brahmastra सीरीज में आज हम भाग पाँच के जो शेष भाग बच गए हैं उसके बारे में बताएंगे। उसमें केंद्रीय मंत्रिपरिषद, संसद और उच्चतम न्यायालय, इनके बारे में बताएंगे और बताएंगे कि BPSC दरोगा एंड अदर कंपटीशन में कितना मार्क का पूछा जाता है। ये टॉपिक एग्जाम में दृष्टिकोण से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से एक क्वेश्चन फिक्स है, आता ही है, तो इसीलिए आप वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए। साथ ही जो भी नए स्टूडेंट हैं उनकी सहायता के लिए हम उसे बता दें कि brahmastra सीरीज का जो प्लान है, पहला video guide video, guide video में आपको क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का पूरा एनालिसिस करके बताते हैं, जिससे कि आप समझ सके कि आपको इस टॉपिक में क्या सब पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। Second video test video, test video topic wise test provide करवाते हैं। टॉपिक वाइज टेस्ट देने की वजह से आप खुद समझ पाएंगे कि हमारा कौन सा टॉपिक अच्छा है और कौन सा टॉपिक पे अभी और मेहनत करना है। लास्ट वीडियो एक्सप्लेनेशन वीडियो देते हैं, वो एक्सप्लेनेशन वीडियो में आपको टेस्ट का पूरा एनालिसिस करके बताते हैं और साथ में आपको उससे रिलेटेड जितना भी फैक्ट है उसके बारे में बताते हैं कि आपको BPSC में ये सब फैक्ट है, इंपॉर्टेंट है। यदि आप तीनों वीडियो देखते हैं तो, तो BPSC में के जो डेढ़ सौ क्वेश्चन है उसमें 130 प्लस क्वेश्चन टकराने का गारंटी है, यदि आप सबका फॉलो करते हैं तब। यदि नहीं कीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं, यूट्यूब पे एक एक हज़ार टीचर है, आप वहाँ जाके पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए देर न करते हुए क्या करते हैं, सबसे पहले आपको टॉपिक प्रारंभ करते हैं। इस टॉपिक पे आप देखिएगा, सबसे पहले हम देखते हैं केंद्रीय मंत्रिपरिषद। केंद्रीय मंत्रिपरिषद का चर्चा अनुच्छेद चौहत्तर से लेकर अनुच्छेद अठहत्तर में किया गया है। अनुच्छेद चौहत्तर में किसका वर्णन किया गया? अनुच्छेद पचहत्तर, अनुच्छेद छिहत्तर, अनुच्छेद सतहत्तर, अनुच्छेद अठहत्तर में जो है प्रधानमंत्री के कर्तव्य, उनका क्या शक्ति है उसके बारे में चर्चा किया गया है अनुच्छेद अठहत्तर में। फिर इसी के अलावा उन्नीस अनुच्छेद उनासी से लेकर अनुच्छेद 122 तक संसद का वर्णन किया गया है। इसमें संसद का पूरा हर चीज़ का वर्णन है, संसद की क्या कार्यकारी शक्ति होना चाहिए, उसकी कितनी अवधि तक उसका होना चाहिए, उसमें कितने सदस्य होना चाहिए, उसका व्यवस्थापक कैसे किया जाए, उनकी शक्ति क्या है, उनकी विशेषाधिकार क्या है, इन सभी का वर्णन अनुच्छेद उनासी से लेकर अनुच्छेद 122 तक में वर्णन किया गया है। यदि आपके पास लूसेंट या कोई भी अदर कंपटीशन का बुक हो तो आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, लेकिन लूसेंट काफ़ी सफिशियंट है BPSC के दृष्टिकोण से। तो आपके पास यदि लूसेंट है तो या आप लूसेंट से पढ़िए, या N C R T सार संग्रह है तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें भी काफ़ी अच्छे से उसको समझाया गया है, तो आप इन दोनों बुक को रेफर करके पढ़ सकते हैं यदि पीटी निकालना चाहते हैं। यदि नहीं आप मेंस चाहते हैं तो क्या कीजिए, इसको थोड़ा पढ़ लीजिए, एक दो बार पढ़ने से आपको क्या होगा, ये समझ डेवलप हो जाएगा कि इसमें क्या पढ़ना है, किसको छोड़ देना है, किसको किस तरीका से पढ़ना है, ये समझ पाइएगा। उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट। अब सुप्रीम कोर्ट देखो, संसद बॉडी क्या करता है, किस प्रकार से कार्य होना चाहिए, कितने मंत्रिपरिषद होना चाहिए, कितना दिन इस सत्र चलना चाहिए, कार्यकारी सत्र चलना चाहिए, कितना दिन कौन सा कार्य होना चाहिए, इसके इसका पूरा संचालन देखरेख करता है क्या, वो संसद करता है। लेकिन कौन से काम यदि उसमें जो जो सांसद सब आए तो वो सांसद कौन से काम सही से कर रहे हैं, कौन से गलत कर, उस पर नज़र रखते हैं, मतलब उसका निगरानी वो क्या करता है, वो सुप्रीम कोर्ट करता है। सुप्रीम कोर्ट हर वो समस्या जिस समस्या को को कि जन कल्याण के लिए होना चाहिए, जिस योजना को जन कल्याण के लिए लाना चाहिए, उस पर पैनी नज़र रखते हैं और ये भी स्वतंत्र होते हैं। तो इनका जो वर्णन किया गया है अनुच्छेद 124 से लेकर एक तक, तो इस सभी का वर्णन किया गया। तो इसमें सभी का वो पार्ट आप देख लीजिए कि इसमें कौन सा शक्ति दिया गया है, उसका शक्ति किस प्रकार से दिया गया है, शक्ति के अलावा उसका विशेषाधिकार है, ये किस प्रकार से स्वतंत्र बॉडी है, मतलब ये राजनीतिक दबाव से स्वतंत्र है, ऊपर है, और ये अपना न्याय पक्ष कैसे देता है, इन सभी के बारे में इसका क्या किया गया, विस्तार पूर्वक चर्चा किया गया है। और यही आपको देखना है ओवरव्यू, मतलब इस पर आपको एक एक चीज़ को रटना नहीं है, क्योंकि आप एक एक चीज़ रटते हैं तो कहीं ना कहीं अच्छा खासा टाइम इन्वेस्ट करते हैं। यदि आपको याद है तो बहुत बेहतर है, आप याद कीजिए। यदि आपको जल्दी याद हो जाता है तो, तो नहीं भी याद होता है तो कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसका एक क्राइटेरिया समझ लीजिए कि अनुच्छेद इतना से अनुच्छेद इतना से इतना के बीच में संसद है, अनुच्छेद इतना से इतना के बीच में उच्च न्यायालय है, अनुच्छेद इतना से इतना बीच में राष्ट्रपति है। ये आप यदि क्राइटेरिया याद करके रखते हैं तो कभी भी आप एग्जाम में क्वेश्चन नहीं छूट, क्योंकि उसमें ऑप्शन होता है, ऑप्शन के अनुसार आप समझ पाएंगे कि इसके बारे में ये है। और यदि आप शीट बनाते हैं तो इससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि इसमें हमको इसका आंसर क्या होगा। क्योंकि सबसे पहली बात होता है कि आंसर में आपको सब कुछ आए ये ज़रूरी नहीं होता है, ज़रूरी होता है कि इसमें से आप सही समझ समझ के साथ आप यदि ऑप्शन, चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में यदि तीन ऑप्शन पता है कि ये इसका नहीं है तो चौथा ऑप्शन ऑलरेडी किसका होगा, जो सही होगा। तो ये भी बहुत मायने रखता है और एग्ज़ाम पास करने के लिए ये भी रणनीति काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप एक अच्छे रणनीति बना के चलें, एक अच्छे प्लान के साथ चलें, जिससे कि आपको किसी भी तरीका का दिक्कत न हो और आप एग्ज़ाम फेस कर पाएँ। तो आप तो समझ गए कि आपको जो ये टॉपिक जो शेष बच गया था भाग पाँच, जो कि अनुच्छेद बावन से लेकर अनुच्छेद एक सौ इक्यावन तक का वर्णन किया गया है, जिसमें ये शेष भाग बच गया था, क्योंकि हम हम आपको बता दिए थे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के बारे में बता दिए थे, उनके शक्ति, उनकी कार्य करने के शक्ति वो कौन कौन से होता है, इनके बारे में हम आपको जस्ट पीछे की वीडियो में बता दिए हैं। यदि अभी तक नहीं देखे तो आप प्ले स्टोर जाके आप वीडियो देख सकते हैं। तो शेष बाकी बच जो वीडियो बच गए हैं उसको भी हम क्रमबद्ध तरीका से आपको बताते चलेंगे। तीन तीन से चार वीडियो में ये टॉपिक भी धीरे धीरे कंप्लीट हो जाएगा। आप भी धीरे धीरे पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।